नमस्कार, स्वागत है आपका news world india में आपके साथ मैं हूँ पारुल त्यागी। अभी कुछ दिन पहले ही बिहार से एक मामला सामने आया था, जहाँ एक पति ने अपनी पत्नी का विवाह उसके प्रेमी से ही करा दिया था। लेकिन एक और मामला सामने आया है जहाँ सारी हदें पार कर दी हैं, जहाँ एक पत्नी ने अपने प्रेमी के संग मिलकर अपने ही पति की हत्या कर दी। और ये खुलासा किसी और ने नहीं बल्कि महिला की छह साल की मासूम बच्ची ने ही किया है। दरअसल मुंबई के दहिसर इलाके में एक महिला ने अपने प्रेमी के साथ मिलकर पहले पति की हत्या की और फिर उसके बाद शव को किचन में ही दफना दिया। हालाँकि वो ज्यादा दिन तक अपने गुनाह को छिपा नहीं सकी। महिला की छह साल की बच्ची ने ही उसका राज खोलकर रख दिया। हत्या के 11 दिन बाद पुलिस ने शव बरामद कर लिया है। दरअसल बच्ची ने पुलिस को बताया कि उसकी मां ने अपने प्रेमी के साथ मिलकर पिता की हत्या कर दी। फरार हुई महिला को पुलिस ने उसके प्रेमी के साथ पकड़ लिया। वहीं मुंबई पुलिस के डीसीपी विशाल ठाकुर ने बताया कि उत्तर प्रदेश के गोंडा के रहने वाले रईस की शादी साल 2012 में शाहिदा से हुई थी। शादी के बाद दोनों मुंबई आकर दहिसर पूर्व के खान कंपाउंड में किराए के घर पर रह रहे थे। रईस दहिसर में ही रेलवे स्टेशन के पास एक कपड़े की दुकान में नौकरी करता था, जबकि पत्नी ढाई साल के बेटे और छह साल की बेटी के साथ घर पर रहती थी। पुलिस के मुताबिक पति की गैर मौजूदगी में महिला का प्रेमी उसके घर आने जाने लगा। इस दौरान दोनों के बीच अवैध संबंध बन गए। कुछ ही दिनों बाद इसकी भनक रईस को भी लग गई। इस बात को लेकर रईस और शाहिदा के बीच झगड़े शुरू हो गए, लेकिन लगातार बढ़ते झगड़ों से तंग आकर शाहिदा ने प्रेमी संग मिलकर उसे हटाने की योजना बना ली। डीसीपी के मुताबिक 20 मई को रईस के घर से बाहर जाने की जानकारी जैसे ही शाहिदा के प्रेमी को लगी, वो शाहिदा से मिलने उसके घर पहुंच गया। इस दौरान दोनों आपत्तिजनक हालत में मिले और अचानक रईस पहुंच गया। इसके बाद पहले पति पत्नी के बीच जमकर विवाद हुआ, फिर शाहिदा ने चाकू घोंपकर रईस की हत्या कर दी। इसके बाद दोनों ने मिलकर उसका गला काट दिया। इसी बीच उसकी छह साल की बेटी अपने ढाई साल के भाई के साथ खेलने के बाद घर वापस आ गई। शाहिदा ने अपनी छह साल की बेटी को भी धमकाया कि अगर उसने किसी को कुछ बताया तो वो उसे भी बाप की तरह काट कर जमीन में दफना देगी। शाहिदा ने प्रेमी की मदद से रईस की लाश के चार टुकड़े कर कर उसके किचन में ही दफना दिया। हालाँकि उसका फोन शाहिदा ने अपने पास ही रखा था। रईस के घर वालों का फोन आने पर शाहिदा कहती थी कि रईस बिना बताए कहीं चला गया है। रईस के अचानक गायब हो जाने के बाद उसके दोस्तों को संदेह हुआ। उनमें से एक ने दहिसर पुलिस स्टेशन में जाकर केस दर्ज करवाया और पुलिस ने मामले की जांच शुरू की। जांच के दौरान पुलिस ने अकेले में बच्ची का बयान दर्ज किया और इस मामले का खुलासा हो गया। बच्ची की गवाही के बाद पुलिस ने बुधवार को रईस की लाश को भी बरामद कर लिया है। शाहिदा ने भी अपना जुर्म कबूल कर लिया और इस तरह दोनों को महिला को और उसके प्रेमी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए news world india.